मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने मंगलवार को Sambhal की कैला देवी में जनसभा को संबोधित किया था। यहां सीएम के जनसभा के बाद समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने कैला देवी की धरती का गंगा जल से छिड़काव कर शुद्धिकरण किया। इस घटना का वीडियो वायरल होने के बाद प्रशासन में हड़कंप मच गया, जिसके बाद पुलिस ने 10 लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर पार्टी के नेता भावेश यादव को गिरफ्तार कर लिया है। बता दें कि जैसे ही मुख्यमंत्री की जनसभा खत्म हुई, समाजवादी युवजन सभा के प्रदेश सचिव भावेश यादव अपने समर्थकों के साथ कैला देवी पहुंचे। वहां उन्होंने गंगा जल छिड़क कर कैला देवी की धरती को पवित्र करने का दावा किया। सपा नेता ने कहा कि योगी आदित्यनाथ के आने से कैला देवी में क्षेत्र अशुद्ध हो गया था, जिसको उन्होंने गंगा जल छिड़क कर पवित्र किया। उन्होंने मुख्यमंत्री पर देवी देवताओं और जातिगत आधार पर लोगों से भेदभाव करने का गंभीर आरोप लगा दिया। इस मामले की तहरीर बहजोई थाने में एक शख्स ने दी है, जहां पुलिस ने 8 से 10 आरोपियों पर आईपीसी की धारा एक सौ तिरपन ए, दो सौ तिरपन ए और 505 के तहत अज्ञात लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करते हुए मुख्य आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। शख्स ने आरोप लगाया है कि मुख्यमंत्री की जनसभा के बाद सभा स्थल को गंगा जल से शुद्ध करने से मुख्यमंत्री के प्रशंसकों में काफी रोष है, जिससे शांति भंग होने की भी आशंका है।